हेलो फ्रेंड्स वेज किचन में आपका स्वागत है मैं हूँ कवीता आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही टेस्टी और डिलीसेस रेसिपी जिसे आप गेस्ट के आने पर भी सर्व गर सकते हैं यह है एक स्वेट डिस है फलूदा कस्टर इसे हम दो तरह से बनाएंगे और यह बहुत ही सिंपल रेसिपी है साथ ही हम आपके साथ शेयर करेंगे कुछ टिप्स तो फ्रेंड्स हमारी वीडियो को सुरूचले कर आज तक पूरा देखे बिल्कुल बिसकिप ना करें फलूदा कस्टर बनाने के लिए यह मैंने लिया है एक लिटर दूद एक गिलास पानी साथ ही मैंने लिया है फलूदा मिक्स का पैकेट इसे हम फलूदा कस्टर तियार करेंगे यह केसर पिसका फ्लेवर का है फ्रेंड्स इसमें हमें चेनी डालने की जरूरत नहीं है यह ऐ में एड करूंगी फलूदा मिक्स तो इसको हम चला देते हैं जिससे के तली में लगे नहीं और इसको उबाल आने तक हम इसको पकाएंगे अच्छे से हाई फ्लेम पर यह देखिए फ्रेंट्स दूद में उबाल आ गया है अभी उपर निकल रहा है तो मैं इसको फ्लेम को लो इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी चलाते हुए इसे हम लगाता चलाते हुए लो टू मेडियम फ्लेम पर 20-25 मिनट के लिए पकाएंगे जिससे कि हमारा बहार भी ना निकले और साथ हम इसे लगाता चलाते रहेंगे जिससे कि हम साइडों में यह चिपके नहीं तो यह द यह अभी हमारा प्रफेक्ट नहीं हुआ है एकदम क्रेम लुकाने तक हम इसे पकाना है तो यह देखिए फ्रेंट्स इसको पकते हुए 25 मिनट हो गए है यह देखिए यह काफी गाड़ा हो गया है बस हमें इतना ही चाहिए अब मैं इसमें एड करूंगी कुछ बदान यह म हम इसमें से बचा लेंगे ड्राइफूर्स क्योंकि हम इसमें बाद में भी आड करेंगे आप चाहिए तो इसमें काजू पिस्ता भी एड कर सकते हैं तो यह देखिए एक काफी काड़ा हो गया है अब मैं फिलम को आफ कर रही हूं वाव इसका टेक्च्चर आप देख सकते हैं ठंदा होने के लिए बट मैं ले रही हूं एक बड़े से बरतन में एक दम चिल पानी फ्रीज का जिसमें की हमारी गोनी अच्छे से आ जाए इस तरह से फ्रेंट्स ही बहुत ही जल्दी से ठंदा हो जाता है इसमें हमें ज्यादा समय नहीं लगता है तो यह देखिए य रूम टेंपरिचर पर आ गया है यह देखिए एकदम ठंदा हो गया है यह में इसमें उगले भी डाल सकती हूं तो इसको अब हम रख देंगे फ्रीज में दो से तीन घंटे के लिए अच्छे से जब तक यह चिल्ड ना हो जाए यह देखिए काफी गाड़ा हो गया है यह तो इसको हम फ्रीज में रख देते हैं ठंदा wsने के लिए तो देखिए फ्रेंस तीन घंटे हो गई है इसको अभी एकदम अच्छे से चिल्ड हो गया गया है आप जाल करेंगे अग इसको हम सर्फ करेंगे बाल में फ्रेंस इस तरह से कषटर बना जरूर त्राइए तो ये देखिए इसका हमने सर्व कर दिया है और इतना हमारा ये बच भी गया है ये हमारी 6 कटोई के लगभग बनकर तयार हुआ है अब इससे मैं दो दरह के कस्टर तयार करूंगी fruit custard and dry fruit custard तो ये मैंने लिए है चिरोंजी तो नो बाउलों में चिरोंजी अड़ कर दूँगी साथ ही इन दो बाउलों में एड़ करूंगी cutaway बदाम आप अपनी पसंदे कोई भी dry fruits ले सकते हैं पिस्ता, काजू, जो भी आपको पसंदो अब इन दो बाउलों में एड़ करूंगी fruits यह मैंने लिया है मैंगो यानि कि आम इसको भी मैंने चोट-चोटे पिस्स में cut कर लिया है अब इन दोनों बाउलों में एड़ कर दूंगी के ला फ्रूट्स आप अपने पसंद के ले सकते हैं अंगुरि श्ट्रोवईरी जो भी आपको पसंदो आप उसी से अपना कस्टड तियार कर सकते हैं तो देखिया। चाइरो बावल रड़ी है। अब इसमें मैं एड़ करूँगी रूपजा तो देखियां अशी क्षूरो बहुत एच्छी को भुधे करक्या है। उपर से एड़ कर दी है तो लीजिए फ्रेंज रेड़ी है हमारा ठंड़ ठंड़ा फलूदा कस्टर फ्रेंज आप देख सकते हैं इसके लुक आप अगर बच्चों के आगे रखेंगे तो यह बिल्कुल भी नहीं बचेगा इसका टेक्चर कितना क्रीमी कितना गाड़ा बनकर तयार हुआ है यह सच में फ्रेंज बिलीव में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तयार हुआ है और इसको बनाने में हमारा टोटल समय लगा है पच्चिस मिनट तो देखे फ्रेंज मैं इसको आपको पास से दिखाते ये देखिए जब हम फलूदाई खाते हैं तो इसमें जो फूर्ट के ड्राइ फूर्ट के जो करंची साते हैं ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और ये बहुत ही हेल्दी भी है तो फैंस इसे बनाके घर में जरूर ट्राइ कीजिए और आपको हमारे आज की रेसिप सबस्क्राइब का ना बूली भाइ फ्रेंज